नमस्कार, ये है Ayurved ki Maha aushadhi और इसके लाभ जानकर आप भी आज के बाद से इसे अदरक नहीं बल्कि महाऔषधि ही कहना प्रारंभ कर देंगे। कई बार ऐसा होता है कि हिचकियां बंद ही नहीं होती, तब ऐसे में अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेके मुंह में उसे रखें और धीरे-धीरे चबाते रहें, चूसते रहें, जल्द ही हिचकियां बंद हो जाएं। और अगर आप और भी जल्दी लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो देसी गाय का घी उसे केवल सूंघना है, हिचकियां और भी जल्दी बंद हो जाएं। एसिडिटी की समस्या रहती है, एक छोटा चम्मच अदरक का रस, उतना ही पुदीना का रस और एक गिलास गन्ने के रस में मिलाकर पी लीजिए, आपको तुरंत आराम दिखाई देगा। गन्ने का रस ना मिले तो थोड़ी सी धागे वाली मिश्री और पुदीने के रस के साथ अदरक का रस मिलाकर लीजिए। बस ध्यान ये रखें, मधुमेह के रोगियों को इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके अलावा तकरीबन 100 ग्राम के करीब धुली हुई उड़द की दाल को पीसकर उसे घी में अच्छे से सेक लीजिए। अब उसमें 50 ग्राम के करीब गुड़ मिला दीजिए और 10 ग्राम के करीब सूखी हुई अदरक का पाउडर मतलब सोंठ पाउडर डालकर उसके छोटे-छोटे लड्डू बनाकर रख लीजिए। रोजाना एक लड्डू सुबह नाश्ते में दूध के साथ चबा चबा कर खाइए। इन सर्दियों में इससे ज़्यादा ताकतवर चीज़ कुछ हो ही नहीं सकती है। और सबसे खास बात, हर तरह के जोड़ों के दर्द, कमर दर्द, यहाँ तक कि गठिया बात, साइटिका और सर्वाइकल में भी ये लाभ दिखाता है। बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही प्रभावशाली ये प्रयोग है। बस ध्यान ये रखना है, पाचन तंत्र इस लायक होना चाहिए कि इतना घी हजम हो जाए। वहीं बहुत से लोगों को आईबीएस या मल के साथ आंव आने की शिकायत होती है, भूख भी नहीं लगती, तो ऐसे में बेलगिरी पाउडर और सोंठ पाउडर, बेलगिरी तकरीबन 100 ग्राम के करीब और सोंठ पाउडर तकरीबन 20 से 30 ग्राम के करीब साथ में मिलाकर रख लीजिए। एक छोटी चम्मच दिन में 2 से 3 बार पानी के साथ खाना खाने के बाद लीजिए। और धन्यवाद, मुझे कमेंट्स में बाद में लिखिएगा। और हाँ, ये भूख को भी बढ़ाता है। वहीं अगर किसी का पेशाब रुक रुक कर आता है, पेशाब बहुत कम आता है, तो एक गिलास गर्म दूध में थोड़ा सा अदरक का रस और उतना ही गुड़ डालकर पी लीजिए, एक बार में ही पेशाब खुलकर आएगा। पर ध्यान ये रखें, इसे बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि गुड़ और दूध ये आपस में अमित्र हैं और यह इनका एक साइड इफेक्ट है। मतलब जब भी आप गुड़ दूध में मिलाकर पीते हैं तो पेशाब ज़्यादा लगता है और लगातार यह प्रयोग करने पर डायबिटीज़ होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब समझे मैं आपको क्यों बार-बार मना करता हूं गुड़ के साथ दूध पीने के लिए। वहीं अदरक का रस और उतना ही तिल का तेल दोनों साथ में मिलाकर उसे खूब अच्छे से गर्म कीजिए जब तक कि सारा पानी ना उड़ जाए। तब इसे थोड़ा ठंडा करके छान कर रख लीजिए। एक ऐसा तेल बनकर तैयार है जो जोड़ों के दर्द में ऐसा काम करेगा कि अगर आप किसी को बना कर दे देंगे तो वो बार-बार आपसे लेकर जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। एक छोटा सा प्रयोग और, 3 ग्राम के करीब अदरक और 10 ग्राम के करीब गुड़, एक दो घूंट गर्म पानी के साथ इसे ले लीजिए। पेट में जिसको अफारा आता है उनके लिए बहुत ही कारगर ये योग है।